तो डियर स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में बात करेंगे बी एस सिक्स सेमेस्टर के sociology के फर्स्ट पेपर के most important question and answer के बारे में। जिन जिन भी यूनिवर्सिटी में परीक्षाएँ रिटर्न यानी कि लिखित होने वाली है, उन सभी छात्र व छात्राओं के लिए वीडियो महत्वपूर्ण है और वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, क्योंकि इसमें वो सारे क्वेश्चन हैं जो आपकी परीक्षा में बार बार रिपीट हो रहे हैं और इस बार भी आने की उम्मीद है। ठीक है, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। ध्यान से फिर से सुन लीजिए। B S six semester sociology first paper written exam जहां पर होने वाला है जिन जिन यूनिवर्सिटी में, उन सभी के लिए महत्वपूर्ण है। तो आज की इस वीडियो का जो सबसे पॉपुलर और बहुत ही बार रिपीटेड क्वेश्चन है वो ये है कि जात से आप क्या समझते हैं, जाति को परिभाषित कीजिए। जाति से संबंधित अब आप परीक्षा जब देने जाएंगे sociology की सिक्स सेमेस्टर में, तो क्वेश्चन कॉमन है, ये हमेशा पूछा ही पूछा जाता है। तो इस बार भी आएगा, तो इसके बारे में आपको ध्यान से तैयार कर लेना है। और उत्तर मैंने आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत किया है। लिखना है कि भारतीय समाज प्रमुख रूप से जाति प्रधान समाज है, यानी कि जो हमारे देश का समाज है उसमें जाति जो है वो बहुत ही प्रधान है, यानी कि मुख्य है। ठीक है, इसीलिए कहा गया कि भारतीय समाज प्रमुख रूप से जाति प्रधान समाज है, यानी कि हर समाज में विभिन्न जाति के लोग रहते हैं। ठीक है, तो इससे ये कहा गया कि जाति प्रधान समाज है भारतीय समाज जो है। ठीक है, समझ में आ गया। यहाँ सामाजिक स्तरीकरण का प्रमुख आधार जाति प्रथा है, यानी कि हर इंसान को, ठीक है, उसके एक जाति के नाम से भी उसको जाना जाता है। आपके भी समाज में, आपके भी क्षेत्र में, आपके भी सोसाइटी में, आपके भी पास पड़ोस में विभिन्न जाति के लोग रहते होंगे। ठीक है, जैसे कि ब्राह्मण, ठाकुर, शूद्र, वैश्य, या फिर आप लोग कहते हैं गुप्ता हैं, ठीक है, साहू हैं, मौर्य हैं, सिंह हैं, ब्राह्मण हैं, कोई भी तिवारी हैं, शुक्ला जी हैं, ठीक है, त्यागी जी हैं, रावत जी हैं, विभिन्न प्रकार की जातियां हैं। ठीक है, और इस ये हमारे देश का एक प्रधान है, मतलब कि समाज में ये बहुत ही मुख्य चीज़ें हैं। ओके, उसके बाद वही बताया जाए कि जाति प्रथा है, हमारे देश में जाति प्रथा है। ठीक है, इस समय भारत में अनगिनत जातियां एवं उपजातियां हैं, और ये आप सभी को मालूम होगा कि हमारे देश में बहुत सारी जातियां हैं। ठीक है, शायद मुझे भी पूरी जाति याद नहीं और आपको भी नहीं याद होंगी, और किसी एक्सपर्ट को भी पूरी जात के नाम नहीं याद होंगे। बस यही छोटी मोटी जो जाति है, ये मतलब छोटी मोटी मतलब ये कुछ जो जर्नलिस्ट चलती हैं यही याद होंगी आप सभी को। ठीक है, और उसमें बहुत सारी उपजातियाँ भी हैं। ठीक है, तो एक नहीं है, अनगिनत हैं हमारे देश में, इस बात को भी नोट रखेंगे। सभी जातियों की अपनी अपनी विशेषताएं हैं, यानी कि जितनी भी जातियां हैं उनकी भी अलग-अलग अपनी विशेषताएं हैं। एग्जाम्पल के रूप में समझते हैं, जैसे कि एग्जाम्पल के रूप में जैसे कि कोई शुक्ला जाति का है, तिवारी जाति का है, तो उसका पंडित जात का है, तो क्या करता है, वो कथा कराता है, शादी ब्याह कराता है, ठीक है। तो ये इनकी कुछ विशेष चीज़ें हो गई, ठीक है। और जैसे कि ठीक है, जैसे कि मान लीजिए गुप्ता हो गए, ये लोग क्या करते हैं कि आपने देखा होगा कि भजड़ भुज्जा के नाम से जाने जाते हैं, मतलब कि ये लोग भार बांटते हैं गाँव की भाषा में, जहाँ पर आप लोग जाते होंगे, समझ गए होंगे आप लोग। और जैसे कि मौर्य हो गए तो इनके यहाँ सब्जियाँ उगाई जाती हैं, ठीक है। इसी तरह जो विभिन्न जातियाँ उनकी अलग अलग क्वालिटियाँ हैं, अलग अलग विशेषताएँ हैं, इस वजह से उनको अन्य मतलब कि एक नाम से जाना जाता है, एक इंडिविजुअली जात के नाम पे जाना जाता है। वास्तव में जाति व्यवस्था सिर्फ भारतीय समाज की उपज तथा अनुपम संस्था है। आज हमारा समाज लगभग तीन हजार जातियों तथा उपजातियों में विभाजित है। ध्यान से रख, ध्यान रखेंगे, करीब करीब और देखा जाए तो तीन हजार जातियाँ व उपजातियाँ हैं हमारे समाज में, हमारे देश में, ठीक है। ओके, एवं यह प्रथा सिर्फ हिंदुओं तक सीमित है ऐसा नहीं है, मुसलमानों एवं ईसाइयों तक में भी कुछ सीमा तक जात की विशेषता देखने को मिलता है। ये हमारे हिंदू में ही नहीं या फिर हिंदू, ठीक है, जो कैटेगरी है इसमें नहीं, मतलब जो मुस्लिम है, सिख है, ईसाई हैं, इनमें भी अलग-अलग जातियाँ होती हैं, ठीक है। तो इस बात को ध्यान रखेंगे। ये कुछ परिचय रहा जाति के बारे में। और जाति का अगर अर्थ देखा जाए तो ये देखिए, जाति का अर्थ है कि जाति शब्द अंग्रेजी का पर्यायवाची शब्द कास्टक का है, यानी कि जिसको आप लोग कास्ट बोलते हैं, ठीक है। कास्ट मतलब जाति। अंग्रेजी के कास्ट शब्द का जन्म पुर्तगाली भाषा के काफ्टा शब्द से बना है। आपने कास्ट तो नाम सुना होगा, इंग्लिश में कास्ट, जिसको हिंदी में जाति बोलते हैं, ठीक है। और ये जो कास्ट शब्द है इसका जो जन्म है पुर्तगाली भाषा है, ठीक है, जिसका जन्म है या फिर ये जिस भाषा से बना उसका नाम है कास्टा, ठीक है। पुर्तगाली भाषा के कास्टा वर्ड है, शब्द है, इसी से बना है क्या, कास्ट, जिसको हिंदी में जाति बोलते हैं, जिसका अर्थ होता है नस्ल। क्या होता है, कौन सी नस्ल है, कौन सी प्रजाति है, एवं प्रजातियां विभेद, ठीक है, भेद है। नस्ल, प्रजाति व प्रजातियों के बारे में जानकारी होती है। कास्ट शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम पंद्रह सौ तिरसठ में, ध्यान रखेंगे, ग्रीसियो डी ओर्टा में यह लिखकर किया था कि कोई अपने पिता के व्यवसाय को नहीं छोड़ता एवं चमारों की जाति के सब लोग समान हैं। वास्तव में जाति का वास्तविक अर्थ एक सामाजिक समूह के रूप में लिया जाता है। यह एक सामाजिक समूह है, यानी कि बहुत सारे समाज का ग्रुप है, ठीक है, समूह है, जिसकी सदस्यता जन्म से निर्धारित होती है। अगर आप ब्राह्मण के घर में पैदा हुए तो आप ब्राह्मण कहलाएँगे, आप कहलाएँगे, आपके जो आगे बच्चे होंगे वो कहलाएँगे, उनके बच्चे होंगे वो कहलाएँगे। इसी तरह अगर आपने क्षत्रिय के घर में जन्म लिया तो आप लोग क्षत्र, आपके बच्चे होंगे तो वो भी क्षत्रिय कहलाएँगे, ठीक है। आपकी दर पीढ़ी दर क्षत्रिय कहलाएगी। इसी तरह आप जिस भी कट, जिस भी जाति के हैं, वही जिस भी घर में जन्म लेते हैं तो आप उसी जात के हो जाएँगे जिस जात के घर में आपने जन्म लिया है, ठीक है। वहीं से आपकी जात निर्धारित कर दी जाती है। तो एक प्रोसेस है जिसके बारे में मैंने आपको परिचय दिया और जिसका प्रयोग सर्वप्रथम ये पंद्रह सौ तिरसठ में ग्रेसियो डी ओर्टा ने किया था। बहुत ही कॉमन क्वेश्चन ये आपके एग्जाम के लिए तो महत्वपूर्ण। आगे आप एमए की तैयारी करेंगे, किसी कंपटीशन एग्जाम की तैयारी करेंगे, एनीथिंग कोई भी तैयारी करें, उन सभी के लिए ये पॉइंट बहुत ही पॉपुलर है, बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है। उसके बाद जाति की परिभाषा अलग-अलग जो विद्वान हैं, अलग-अलग जो समाजशास्त्री हैं, उनके अनुसार अलग-अलग है। जैसे कि एक प्रमुख विद्वान जिनका नाम है मजूमदार और मदान, इन्होंने कहा कि जात एक बंद वर्ग है, मतलब कि एक बंद वर्ग जो है ना वो बंद वर्ग है। जाति, जाति क्या है? बंद है, मतलब किसी चीज़ को हम अगर निर्धारित कर दें कि हाँ ये यही इंसान है तो हाँ वो बंद हो गया कि हाँ भाई यही इंसान, किसी इंसान को हम बंद कर देंगे तो बंद ही तो रहेगा ना। इसी तरह किसी जात को हम जान जाएँगे हाँ ये जाति का है तो उसी जात का रहेगा वो, ठीक है। उसी तरह अगले विद्वान है जिनका नाम है चार्ल्स कूले, इन्होंने कहा है कि जब एक वर्ग पूर्णतया यानी कि पूरी तरह वंशानुक्रम पर आधारित होता है तो उसे हम जात कहते हैं, ठीक है। तो इनकी भी परिभाषा है। अलग-अलग विद्वानों ने अलग-अलग परिभाषा दी है, जो आपको बेटर लगे, जो आपको सिंपल लगे, जो आपको एकदम मस्त लगे वो तैयार कर लीजिए, क्योंकि सारी की सारी परिभाषा आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत है और बिल्कुल सिंपल है। ये नहीं कि सारी लिखें, आपके एग्जाम में आपको जो भी याद हो, एक याद है तो एक लिख दीजिए, दो याद है तो दो लिख दीजिए। ओके, कंप्लीट क्वेश्चन, ठीक है। अब अगला प्रश्न आ जाएगा, जैसे जात से संबंधित जात की परिभाषा जाना, जात का अर्थ जाना, ठीक है। अब जानेंगे हम जाति की विशेषताओं के बारे में। ये भी क्वेश्चन पॉपुलर है, कई बार एग्जाम में आ चुका है, तो इस पर भी फोकस करना है, ठीक है। हम एक ही क्वेश्चन पे इतना ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं क्योंकि कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जो गारंटी के साथ सीधा आएंगे ही आएंगे, इसलिए उस पर हम ज़्यादा टाइम दे रहे हैं ताकि आपके दिमाग में बस जाए वो क्वेश्चन का आंसर, ठीक है। ओके, अगला प्रश्न यही है कि मतलब जात की विशेषताएं, तो हेडिंग डालेंगे, इसी तरह लिखेंगे कि जो जाति है, जाति के सदस्य अपनी जाति के बाहर विवाह नहीं कर सकते हैं, अर्थात यह अंतर विवाही होता है। आपने देखा होगा भाई, जो भाग जाते हैं लेकर या फिर इंटरकास्ट में शादी कर लेते हैं, कोर्ट मैरिज कर लेते हैं, भगाकर शादी कर लेते हैं, लव मैरिज हो जाती है, तो वो अलग बात है, ठीक है। लेकिन अगर समाज के नियमानुसार देखा जाए, समाज के सिस्टम से देखा जाए, तो जो भी व्यक्ति या फिर जो भी लड़की या फिर जो भी लड़का या लड़की जिस भी जात के सेम जात के हैं तभी उनका विवाह होता है, ठीक है, अदरवाइज नहीं होता है। वो भागने वाली और कोर्ट मैरिज वाली लव, ये मैटर अलग का है, ठीक है, इस समाज के बाहर का है। लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से देखा जाए, संविधान के हिसाब से समाज को लेकर देखा जाए, मतलब कि संविधान को मद्देनजर रखते हुए समाज के हिसाब से देखा जाए, तो अगर आप, आप मान लीजिए कि साहू जात के हैं तो आपका विवाह साहू ही फैमिली में होगा, ठीक है। आप लड़की हैं लड़की हैं, लड़का है लड़की हैं, ठीक है। अगर आप मान लीजिए कि अग्रवाल जात के हैं तो आपका विवाह अग्रवाल जात की लड़की से होगा। अगर मान लीजिए कि आप क्षत्रिय के घर के हैं तो किसी क्षत्रिय के घर में ही आपकी शादी होगी। आप गुप्ता के हैं, मौर्य हैं, या फिर आप त्यागी हैं, रावत हैं, किसी भी जात के हैं, तो आपका जो विवाह है उसी जात के लड़की या लड़का से किया जाता है, ठीक है। वही यहाँ पर बात कही जा रही है कि जात के बाहर नहीं कर सकते, मतलब कि सेम जात में कर सकते, अलग जात में नहीं कर सकते, ठीक है, या अंतर विवाह ही होता है। अगला है कि प्रत्येक जात का अन्न, प्रत्येक जातियों के साथ खान पान संबंधित कुछ प्रतिबंध होते हैं। यानी कि मैं आपको बता दूं, मैं गांव में ही रहता हूं तो मैं जानता हूं कि आजकल जैसे कि कुछ लोग त्यागी जात के होते हैं, हालांकि अब तो समाज काफ़ी सुधर रहा है, जात में विभेद नहीं करते लोग, भेद नहीं करते हैं, लेकिन अभी भी कुछ ऐसे एरिया हैं, ऐसे क्षेत्र हैं जहाँ पर भी जात को लेकर बहुत सारे मामले आते रहते हैं। तो खान पान का मतलब ये है जैसे कि कोई ठाकुर यानी कि सिंह, ठीक है, कटघरी का व्यक्ति है, ठाकुर जात का है, सिंह है, ठीक है, तो वो क्या करेगा, वो जो रावत जात होते हैं यानी कि पासी, या फिर कोई चमार जात का व्यक्ति है, या फिर कोई कोरी जात का व्यक्ति जिसको त्यागी बोलते हैं, तो इन व्यक्तियों के यहाँ ये लोग क्या होते हैं, ठाकुर लोग ये नहीं खाते हैं खाना। मेरे यहाँ क्षेत्र में तो यही चल रहा है, ठीक है, हालांकि आपके भी क्षेत्र में चलता है नहीं चलता उसकी मेरी जानकारी नहीं है, लेकिन ज़्यादातर क्षेत्रों में यही चलता है। तो ये खान पान वाले बहुत सारे प्रतिबंध हैं। या कोई ब्राह्मण जाति का है तो नहीं खाएगा इन जातियों के अंदर, ब्राह्मण के यहाँ कोई प्रोग्राम है तो वहाँ पर क्षत्रिय यानी कि ठाकुर यानी कि जो सिंह होते हैं वो खा लेंगे, ओबीसी वाले खा लेंगे, लेकिन एससी जो एसटी वाले होते हैं, ठीक है, इनके यहाँ कोई भी ब्राह्मण या फिर ओबीसी वाले कटघरी का जो भी व्यक्ति है वो नहीं खाता है। ये वाला मामला हो गया। अगला पॉइंट है यहाँ पर कि हर जात का अपना परंपरागत व्यवसाय होता है, यानी जो जाति के मामला यहाँ पर आ गया तो हर एक जाति का अपना अपना व्यवसाय होता है। जैसे कि मान लीजिए कोई सोनार है, ठीक है, कोई सोनार है जिसको विश्वकर्मा भी बोलते हैं, ठीक है, तो उसके यहाँ क्या होगा, सोने का काम किया जाएगा, ठीक है। तो वही बताया जाए हर जात का अपना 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 परंपरागत व्यवसाय है, मतलब कि ज़रूरी नहीं कि आप इसी को करें, लेकिन जो आपके वंश से शुरुआत से चली आ रही है आपकी जात के अनुसार से, वो व्यवसाय यही है कि अगर आप सोनार जात के हैं तो आप सोने का काम कर रहे हैं, अगर आप लोहार जात के हैं तो आप लोहे का काम कर रहे हैं, आप बढ़ई हैं तो आप लोग दरवाजे का फर्नीचर वाला काम कर रहे हैं, ठीक है, बनाना। अगर आप मौर्य हैं तो आप सब्जी उगाते हैं, ठीक है। इसी तरह जो साहू होते हैं, यानी कि जिनको सब जातियों में बोला जाता है तेली, तो उनके यहाँ तेल का काम किया जाता है। इसी तरह अन्य अन्य जातियों में उनके जो पूर्वज वाले जो बिजनेस हैं वो लगातार चलते हैं, तो उन्हीं के नाम से उनको पर मतलब उनका परिचय भी किया जाता है। तो इस प्रकार ये इस पॉइंट का मतलब है, ठीक है। अगला पॉइंट है कि कि सभी जातियों तथा उपजातियों में नी ऊंच नीच की व्यवस्था तथा या फिर संस, ठीक है, संस्तरण पाया जाता है, जिसमें ब्राह्मण जात का स्थान सर्वोपरि है एवं सभी स्थानों पर मान्यता प्राप्त है। और अगला पॉइंट है कि जात का निर्धारण जन्म से ही होता था, जाति प्रदत्त स्थित होती है। तो ये आप सभी को मैंने बता रखा है, जन्म जो होती है जन्म जिस भी फैमिली में आप जन्म लेंगे, जन्म ले लेंगे तो वही जात के आप कहलाएंगे। ब्राह्मण के घर में जन्म लिया तो ब्राह्मण कहलाएंगे, शूद्र के घर में जन्म लिया तो शूद्र कहलाएंगे, क्षत्रिय के घर में जन्म लिया तो क्षत्रिय कहलाएंगे, गुप्ता के घर में जन्म लिया तो गुप्ता कहलाएंगे, सुनार के घर में जन्म लिया तो सुनार कहलाएंगे। इसी तरह ये क्वेश्चन का मतलब है कि जिस भी जाति में आप जन्म लेते हैं, ठीक है, वही आपका आगे जाति आपके नाम के आगे जोड़ दी जाएगी, ठीक है, वही आपके बच्चे, वही आपके आने वाले बच्चे, इसी तरह प्रोसेस चलता रहता है। उसके बाद है कि संपूर्ण जाति व्यवस्था ब्राह्मणों की प्रतिष्ठा पर निर्भर है। तो ये कुछ विशेषताएं हैं। और एक प्रमुख विद्वान जिनका नाम है किंग्सले डेविस ने जाति प्रथा की निम्न विशेषताएं बताई हैं। तो किंग्सले डेविस ने कुछ विशेषताएं बताई हैं जो कि सिमिलर ही हैं, थोड़ा बहुत डिफरेंस है, लगभग सिमिलर है। तो आप ये वाली विशेषताएं भी तैयार कर सकते हैं, ऊपर जो मैंने बताया वो भी तैयार कर सकते हैं। ओके, और जाति प्रथा की संरचनात्मक तथा संस्थागत विशेषताओं की बात करें तो उसमें पहले पे है समाज का खंडनात्मक विभाजन, ठीक है, और संस्तरण, जन्म से निर्धारण, खान पान एवं सामाजिक सहवास पर प्रतिबंध, ये कुछ हैं संरचनात्मक तथा संस्थागत विशेषताएं जाति प्रथा की। अगला प्रश्न है कि वर्ग से संबंधित क्वेश्चन है, और ये भी पॉपुलर क्वेश्चन है, वर्ग से जुड़ा क्वेश्चन आएगा, वर्ग व्यवस्था किसे कहते हैं। तो वर्ग व्यवस्था या फिर वर्ग किसे कहते हैं, ऐसा प्रश्न देखने को मिलेगा। और उसकी विशेषताएं भी, मतलब कि इस क्वेश्चन को अच्छे से तैयार कर लेना, वर्ग की परिभाषा, वर्ग के अर्थ, वर्ग की विशेषताएं, ठीक है, बेसिक पर से मैं आपको बता दे रहा हूँ। तो वर्ग का या फिर वर्ग व्यवस्था का सिंपल सा मतलब समझ लीजिए पहले। वर्ग व्यवस्था एक खुली व्यवस्था है, ठीक है, क्या है, एक खुली व्यवस्था है ध्यान से सुनेंगे, जिसकी सदस्यता यानी कि वर्ग की सदस्यता इंसान को, व्यक्ति को, इंसान या फिर व्यक्ति को उसकी योग्यता, उसकी योग्यता और उसकी जो विशेषता है उसके हिसाब से मिलती है। भाई जो वर्ग व्यवस्था है वो किसी भी इंसान को इस हिसाब से मिलती है उसकी योग्यता के हिसाब से और उसकी जो क्वालिटियाँ हैं, उसकी जो विशेषता है उसके हिसाब से उसको उसकी सदस्यता मिलती है। किस चीज़ की? वर्ग व्यवस्था की। ठीक है, तो इस पॉइंट को ध्यान रखेंगे। वास्तव में वर्ग समान सामाजिक स्थिति वाले व्यक्तियों का समूह है। व्यक्ति लौकिक आयाम जैसे शिक्षा, पेशा, आय, आवासीय दशा या जीवन स्तर आदि पर अपनी अर्जित स्थिति के आधार पर एक वर्ग का सदस्य होता है। समाज में समान अर्जित स्थिति वाले व्यक्ति एक वर्ग की रचना करते हैं। वर्ग के सदस्यों में वर्ग चेतना पाई जाती है। वे न केवल अपने वर्गीय स्थिति अपितु अपने वर्गीय हित के प्रति भी सचेत रहते हैं। ठीक है, तो इस प्रकार आप लिखेंगे वर्ग के बारे में परिचय। तो वर्ग का मतलब यही होता है, वर्ग एक वर्ग व्यवस्था है एक, इसकी सदस्यता व्यक्ति को, इंसान को उसकी, उसके जो गुण हैं, उसकी जो योग्यता है, उसके हिसाब से मिलती है। इस बात को ध्यान रखेंगे बस। ओके, अगला प्रश्न है कि एक प्रमुख विद्वान है जिनका नाम है जी एस घुरिया और बहुत बहुत ही प्रमुख समाजशास्त्री हैं। तो इनका थोड़ा जीवन परिचय बताना है और संक्षिप्त में इनका परिचय लिखना है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, परीक्षा में फंसने की उम्मीद है। तो चलिए जान लेते हैं। तो लिखना है कि गोविंद सदाशिव घुर्रे का बौद्धिक तथा अकादमिक क्षेत्र में बड़ा नाम है। ठीक है, भारतीय समाजशास्त्र में उनका अपूर्व योगदान रहा है, यानी कि जो भारत का, ठीक है, समाजशास्त्र रहा है, यानी कि समाज रहा है, इसमें इनका बहुत बड़ा योगदान रहा है। घुर्रे को भारतीय समाजशास्त्र का जनक भी कहा जाता है। समाजशास्त्रीय राष्ट्र, ठीक है, समाजशास्त्रीय रचनात्मकता के वे भारतीय प्रतीक थे। स्वतंत्रता के बाद भारतीय समाजशास्त्र की नई पीढ़ी के प्रेरणा स्रोत थे, यानी कि समाज के क्षेत्र में, समाजशास्त्र के क्षेत्र में, भारतीय समाजशास्त्र के क्षेत्र में जी एस घुर्रे का बहुत बड़ा योगदान रहा है। ठीक है, और ये समाजशास्त्र के पिता भी कहे जाते हैं और ये बहुत ही इंस्पिरेशन रहे हैं भारतीय समाजशास्त्र के, ठीक है, नई पीढ़ी के। उसके बाद लिखना है गोविंद सदाशिव घुर्रे का जो जन्म है 12 दिसंबर अट्ठारह सौ तिरानबे को, ठीक है, सारस्वत ब्राह्मण परिवार में महाराष्ट्र के मालवन नामक स्थान पर हुआ था। इक्यानवे वर्ष की अवस्था में उन्नीस सौ तिरासी में उनका बम्बई में देहावसान हुआ था, यानी कि इक्यानबे वर्ष के हो गए थे, ठीक है, तब उनकी डेथ हुई थी। 1916 और 1918 में अंग्रेजी और संस्कृत में प्रथम श्रेणी में परीक्षा पास की। घुर्रे ने हेडन के निर्देशन में रेस एंड कॉस्ट इंडिया पर पीएचडी की उपाधि प्राप्त की। सी के आगडन की पुस्तक हिस्ट्री ऑफ सिविलाइजेशन श्रृंखला में लेख प्रकाशित करने के बाद उनकी प्रतिष्ठा और भी बढ़ गई, यानी कि उन्होंने एक पुस्तक लॉन्च किया, ठीक है, यानी रिलीज की। उसके बाद बम्बई में समाजशास्त्र घुर्रे के नेतृत्व में विकसित हुआ तथा 1919 में मुंबई विश्वविद्यालय में समाजशास्त्र विषय के रूप में प्रारंभ करने के लिए या फिर प्रारंभ करने का मेन उद्देश्य था और वहीं से इसकी शुरुआत हुई, ठीक है। तो इस प्रकार लिखेंगे जी एफ घुर्रे के बारे में बेसिक परिचय, ठीक है। इसी तरह कुछ कॉमन क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। और एक क्वेश्चन और है, जाति और वर्ग में अंतर बताइए, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, ठीक है, तैयार कर लेंगे एकदम बिल्कुल आसान भाषा में यहाँ पर इसका उत्तर प्रस्तुत किया गया है। और एक और क्वेश्चन है जिसको जनजात के नाम पे जाना जाता है। यहाँ पर क्वेश्चन है कि जनजात किसे कहते हैं, जनजात की परिभाषा बताइए, जनजाति की विशेषताएं बताइए, मजूमदार के विचारों को स्पष्ट कीजिए, मजूमदार प्रमुख विद्वान है, उन्होंने जनजाति को किस प्रकार एक्सप्लेन किया है। तो बहुत ही सिंपल भाषा में परिभाषा है, आप तैयार कर लीजिएगा। ये पूरी की पूरी पीडीएफ हम आपको टेली व्हाट्सएप पे डाल देंगे, वहाँ पे आप हमें मैसेज कर दीजिएगा कि सर हमें B S six semester sociology के फर्स्ट पेपर की पीडीएफ दे दीजिए, तो हम आपको सेंड कर देंगे। तो इस वीडियो से आपको ये नहीं कि सारे के सारे क्वेश्चन यहीं आएंगे, लेकिन पंद्रह से बीस नंबर की हेल्प आपको इस वीडियो से ज़रूर हो जाएगी, ठीक है, क्योंकि ये सारे क्वेश्चन मैंने आपको वही बताए जो बार बार परीक्षा में रिपीट हुए हैं। बाकी आपका अपना चैनल success2u है, तो डेली क्लासेज के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं आपको एक और नई वीडियो के साथ, जब तक के लिए जय हिंद। और हाँ यार, वीडियो को शेयर कर दिया करिए अपने दोस्तों तक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए करिए ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन भी मिलता रहे। ओके, जय हिंद।